समस्कार दोस्तों, आज मैं आपको सुनाऊंगी सुन्दरता का मुल्य एक मज़ेदार कहानी एक अति सुन्दर महिला ने विमान में परवेश किया और अपने सीट की तालाश में नजरे गुमाई उसने देखा कि उसकी सीट एक ऐसे वेक्ति के बगल में है जिसके दोनों हाथ नहीं है महिला को उस अपाहिज वेक्ति के पास बैठने में जीचक हुई उस सुन्दर महिला ने एर होस्टेस से बोली मैं इस सीट पर सुईधा पूर्वक यात्रा नहीं कर पाऊंगी क्योंकि साथ की सीट पर जो वेक्ति बैठा हुआ है उसके दोनों हाथ नहीं है उस सुन्दर महिला ने एर होस्टेस की सीट बदलने ही तो आगरे किया असहज हुई एर होस्टेस ने पूछा मैं क्या मुझे आप करण बता सकती है सुन्दर महिला ने जवाब दिया मैं ऐसे लोगों को पसंद नहीं करती मैं ऐसे वेक्ति के पास बैठ कर यात्रा नहीं कर पाऊंगी दिखने में पड़ी लिखी और विनर्म परतीत होने वाली महिला की यह बात सुनकर एर होस्टेस अचंबित हो गई महिला ने एक बार फिर एर होस्टेस से जोड़ दे कर कहा की मैं उस सीट पर नहीं बैठ सकती अदय मुझे कोई दूसरी सीट दे दी जाए एर होस्टेस ने खाले सीट की तलाश में चारों और नजर गुमाई पर कोई भी सीट खाली नहीं दिखी एर होस्टेस ने महिला से कहा कि मैडम इस एकनॉमिक क्लास में कोई सीट खाली नहीं है किन्तो यात्रियों की सुविधा का ध्यान रखना हमारा दायुत है अदा मैं विवान के कप्तान से बात करती हूँ करपय तब तक थोड़ा धेरे रखे एसा कहकर एर होस्टेस कप्तान से बात करने चली गई कुछ समय लोटने के बाद उस महिला को बताया मैडम आपको जो अस विदा हुई उसके लिए बहुत खेद है इस पूरे विवान में केवल एक सीट खाली है और वह प्रतम श्रेड़ी में है मैंने हमारी टीम से बात की और हमने एक आस अधारण नीन ले लिया एक यातरी को एकनोमिक क्लास से प्रतम श्रेड़ी में भीजने का कार्य हमारी कमपनी के इतिहास में पहली बार हो रहा है सुन्दर मेला अत्यांत परसन हो गई किन्तो इससे पहले की वह अपनी पतिकरिया व्यक्त करती और एक शव भी बोल पाती एहर होस्टेस उस अपाईज और दोनों हाथ वहीन व्यक्ति की और बढ़ गई और विनरता पुर्वक उनसे पूछा सर क्या आप अप अर्थम श्रेड़ी में जा सकेंगे क्योंकि हम नहीं चाहते कि आप एक अशिष्ट यात्री के साथ यात्रा करके परिशान हो यह बात सुनकर सभी यात्रों ने तालिव जाकर इस निन्ने का स्वागत किया वह अति सुन्दर दिखने वाली महिला तो अब शरम से नजरे भी नहीं उठा पा रही थी तब उस अपाहिज वैक्ती ने खड़े होकर कहा मैं एक भुदपुर्फ सैनिक हूँ और मैंने एक उपरेशन के दोरान कश्मीर सीमा पर हुए बंव स्पोर्ट में अपने दोनों हाथ खोई थे सबसे पहरे जब मैंने इन देवी जी की चर्चा सुनी तब मैं सोच रहा था कि मैंने किन लोगों की सुरक्षा के लिए अपनी जान जोके में डाली और अपने हाथ खोई लेकिन जब आप सभी की पतिकरिया देखी तो अब अपने आप पर गर्व महसूस हो रहा है कि मैंने अपने देश और अपने देशवासियों की खातिर अपने दोनों हाथ खोई और इतना कहकर वह पर्थम शेणी में चले गई सुंदर महिला पूरी तरह से शरमिंदा होकर सिर जुकाय सीट पर बैठ गई अगर विचारों में उदारता नहीं है तो ऐसी सुंदरता का कोई मुल्य नहीं है तो दोस्तों आपको यह कहानी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं आप मेरी चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद दोस्तों